हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका DSGuruji में। और इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं पीटीईटी और बीएसटीसी से जुड़े एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये rajasthan gk के यहाँ पर प्रश्न है और इन्हीं को अपन सॉल्व करेंगे। आज जो ये प्रश्न है ये जुड़े हैं राजस्थान के नेचुरल वेजिटेशन से, अर्थात राजस्थान की प्राकृतिक वनस्पति से और राजस्थान के लाइव स्टॉक से, मतलब राजस्थान की जो वन संपदा है और जो पशु संपदा है उससे जुड़े आज ये प्रश्न होंगे, तो इन्हीं को हम जानेंगे। पहला प्रश्न है, क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में राजस्थान में वन प्रकार की कौन सी क्रमावली सही है? अब पूछा गया है कि जो क्षेत्रफल का अवरोही क्रम है, अवरोही क्रम के बारे में तो आपको मालूम होगा ही। अवरोही क्रम में राजस्थान में वन प्रकार की कौन सी क्रमावली सही है? तो क्षेत्रफल के आधार पर, अर्थात जिस क्षेत्र में ज्यादा जनसंख्या है और जिस क्षेत्र में जिस प्रकार के वन पाए जाते हैं उस प्रकार को हमें बताना है। तो अब यहाँ पर देखिए दिए हुए हैं, राजस्थान में एक तो शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं, उष्ण कटिबंधीय कांटेदार वन पाए जाते हैं, उपोष्ण कटिबंधीय सदाहरित वन पाए जाते हैं, मिश्रित पर्णपाती वन पाए जाते हैं। राजस्थान में बहुत से प्रकार के वन पाए जाते हैं क्योंकि यहाँ पर क्या है, जलवायु की विविधता है, जिसके कारण यहाँ पर वेजिटेशन में अर्थात वानस्पतिक विविधता भी पाई जाती है। क्योंकि बहुत से क्षेत्र तो ऐसे हैं जहाँ पर बिल्कुल भी बारिश नहीं होती है, तो वहां पर कांटेदार वन पाए जाते हैं, कंटीली झाड़ियां जैसे नागफनी वगैरह, ग्वारपाठा वगैरह। और कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जैसे कि झालावाड़ वगैरह जहाँ पर पर्याप्त आर्द्रता पाई जाती है, तो वहां पर सदाहरित वन पाए जाते हैं। तो इस तरह से राजस्थान में वन पाए जाते हैं। इसके जो डिस्क्रिप्टिव वीडियो है वो भी हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे बहुत जल्द। अभी क्वेश्चंस है क्योंकि एग्जाम पास है तो पहले क्वेश्चंस कर लेते हैं, अगर टाइम रहेगा तो डिस्क्रिप्टिव वीडियो भी इसका बनाएंगे। तो पहला इसका जो वो है शुष्क पर्णपाती है सबसे पहले, फिर मिश्रित, फिर उष्णकटिबंधीय कांटेदार, फिर उपोष्ण कटिबंधीय सदाहरित वन। ये इसका सही क्रमावली है, फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो अपना प्रश्न है वो है रामसर सम्मेलन। रामसर सम्मेलन हुआ था ईरान में, द्वारा चिन्हित राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय महत्व के वन्य जीव आर्द्र भूमि पारिस्थितिक स्थलों के नाम बताइए। जो रामसर सम्मेलन ईरान द्वारा जो चिन्हित राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय महत्व के जो वन्य जीव आर्द्र भूमि क्षेत्र है, पारिस्थितिक स्थल है, उनके नाम बताने हैं और वो पारिस्थितिक स्थल है सांभर झील, केलादेव, घना। सरिस्का बाघ परियोजना में बाघों के विलुप्त होने के उपरांत प्रथम बार बाघ का पुनर्स्थान रणथंभौर में किया गया। सरिस्का बाघ परियोजना में बाघ विलुप्त हो गए, इसके बाद जो है प्रथम बार बाघ का पुनरुत्थान अर्थात बाघ के लिए जो अच्छी परियोजनाएं चलाई गई वो रणथंभौर में कब से स्टार्ट किया गया? तो ये जो परियोजनाएं थी स्टार्ट की गई थी वर्ष 2008 से।
इसके बाद है, निम्नलिखित कथनों का परीक्षण कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का उपयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। अब कथन है, शुष्क सागवान के वन राजस्थान के दक्षिणी भाग में संकेंद्रित हैं। तो दोस्तों शुष्क सागवान के वन जो है राजस्थान के दक्षिणी भाग में संकेंद्रित है, क्योंकि सागवान के जो वृक्ष होते हैं इनके लिए पर्याप्त मात्रा में बारिश, न ज्यादा अधिक न ज्यादा कम, और इसके अलावा इनके लिए मृदा की आवश्यकता होती है, उपजाऊ मृदा की। तो ये जो क्षेत्र है, इस प्रकार के जो वन है ये पाए जाते हैं राजस्थान के दक्षिणी भाग में, तो ये एकदम सही है। सागवान के वन 75 से 110 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। हाँ, तो वही तो बात कही कि न ज्यादा कम और नहीं ज्यादा, इसके लिए 75 से 110 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। ये भी एकदम सत्य कथन है। माउंट आबू पर उप उपोष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। माउंट आबू पर जो है, माउंट आबू की जो जलवायु है तो उसके आधार पर वहां पर उप उपोष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं, क्योंकि माउंट आबू की पारिस्थितिक जो स्थिति है उसके आधार पर वहां पर इसी तरह के वन पाए जाते हैं। तो ये भी सही कथन है। तो ये सारे ही कथन यहाँ पर सही है। तो फोर्थ, इसके अलावा ये जो है पश्चिमी राजस्थान के वन मिश्रित पतझड़ वाले वन है। अब पश्चिमी राजस्थान की बात करें तो पश्चिमी राजस्थान में क्या है? पश्चिमी राजस्थान में पड़ता है अपना रेगिस्तान, और रेगिस्तान में कौन सी जलवायु है? शुष्क जलवायु है। तो शुष्क जलवायु में ऐसे पेड़ उगते हैं जो पानी की ज्यादा जिनको आवश्यकता ना हो, अर्थात कंटीली झाड़ियां वगैरह उधर पाई जाती हैं। तो मिश्रित पतझड़ वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ की वार्षिक वर्षा हो, कम से कम वहां पर वार्षिक वर्षा हो 50 से 70 सेंटीमीटर तक। लेकिन शुष्क रेगिस्तान में तो बारिश होती ही नहीं है, तो ये वन वहां पर नहीं पाए जा सकते। तो इसलिए फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस वन्यजीव प्रजाति के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण है? जो चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य है ये जिस प्रजाति के लिए संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण है वो है घड़ियाल के लिए, क्योंकि जो चंबल का इलाका है वहां पर घड़ियाल मुख्यतः पाए जाते हैं और जिसी के कारण ये इस प्रजाति के संरक्षण के लिए एक अभ्यारण्य है। तो प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है कि जो चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य है ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये घड़ियालों के लिए प्रसिद्ध है, ये भी बात आप ध्यान रखिएगा। राजस्थान के थार थार मरुभूमि में स्थित पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र को इंग्लिश में कहा जाता है इकोसिस्टम, का बेहतरीन उदाहरण है। अब देखिए राजस्थान का जो थार मरुभूमि है उसमें स्थित पारिस्थितिकी तंत्र का बेहतरीन उदाहरण है। अब देखिए अलवर का सरिस्का टाइगर रिजर्व ये जो है थार मरुस्थल में नहीं स्थित है, उसका पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण भी नहीं हो सकता है। इसके अलावा है सुजानगढ़ का ताल छापर मृगवन, ये भी नहीं है। जैसलमेर में स्थित मरुभूमि राष्ट्रीय उद्यान, ये जो है राजस्थान के थार मरुभूमि में स्थित पारिस्थितिकी तंत्र का एक बेहतरीन उदाहरण है।
राजस्थान सरकार द्वारा पहली वन नीति का अनुमोदन कब किया गया? दोस्तों आर एस प्री का जो एग्जाम हुआ था 2016 का, उसका प्रश्न है कि राजस्थान सरकार द्वारा पहली वन नीति, वनों के जो वनों के अच्छा संरक्षण के लिए, उनके संवर्धन के लिए जो नीतियां चलाई जाती है उनको वन नीति नाम दिया गया है अपने भारत में, अपने राजस्थान में भी और भारत में भी। तो ये जो है स्टार्ट की गई थी सबसे पहले फरवरी 2010 में। निम्न में से किस वृक्ष प्रजाति के बीजों से तेल की प्राप्ति होती है? वो वृक्ष जिनसे तेल की प्राप्ति होती है। अब देखिए सागवान, सागवान से तेल नहीं प्राप्त होता है, इसकी लकड़ी काफी मजबूत होती है तो इसका उपयोग फर्नीचर वगैरह में कर लिया जाता है। शीशम के इसके से भी तेल प्राप्त नहीं होता है और खेजड़ी के वृक्ष से भी तेल प्राप्त नहीं होता है। ये जो प्राप्त होता है ये होता है रतनजोत का, इसका तेल भी आता है। घना पक्षी विहार पक्षियों का स्वर्ग माना जाता है, यहाँ का मुख्य आकर्षण है। अब एक बात तो आपको ध्यान रखनी है, ऐसा कौन सा अभ्यारण्य है जो पक्षियों का स्वर्ग माना जाता है? तो वो है घना पक्षी विहार। और ये जिस चीज के लिए फेमस है वो है साइबेरियन क्रेन। घना पक्षी विहार राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 11 भरतपुर पर स्थित है, भरतपुर में स्थित है ये नेशनल हाईवे 11 पर। सन 1981 में इसे राष्ट्रीय पार्क का दर्जा दिया गया था। 1981 में इसको राष्ट्रीय पार्क का दर्जा दिया गया और 1985 में इसे विश्व धरोहर में शामिल किया गया। यहाँ एक पाइथन पॉइंट भी है जहाँ अजगर पाए जाते हैं। यहाँ एक पाइथन पॉइंट है जहाँ पर अजगर भी पाए जाते हैं, तो ये लाइन भी महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। निम्न में से किस जिले में कोई राष्ट्रीय उद्यान नहीं है? अब देखिए सवाई माधोपुर में राष्ट्रीय उद्यान है, चित्तौड़गढ़ में है, भरतपुर में, गंगापुर में एक भी राष्ट्रीय उद्यान नहीं है। तो ये जो ऑप्शन है फर्स्ट ऑप्शन अपना वो इसमें करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? वो युग्म जो सही सुमेलित है, मुकुंदरा हिल्स जो है माउंट आबू में नहीं है। इसके अलावा सरिस्का अभ्यारण्य सवाई माधोपुर में नहीं है। इसके अलावा ये जो रणथंभौर करौली में नहीं है और ये जो कैला देवी है ये भरतपुर में है, तो ये युग्म यहाँ पर सही सुमेलित है। राजस्थान में दरा अभ्यारण्य कहाँ है? राजस्थान में दरा अभ्यारण्य कोटा में है और ये राजस्थान का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। वन विभाग के अनुसार ये कोटा एवं झालावाड़ दोनों में विस्तृत है। वन विभाग के अकॉर्डिंग अगर माना जाए तो ये को, कोटा व झालावाड़ दोनों जिलों में विस्तृत है, क्योंकि आसपास पड़ते हैं कोटा और झालावाड़, इसीलिए इनकी सीमा मिलती है। तो हो सकता है थोड़ा सा झालावाड़ में भी हो दरा अभ्यारण्य, तो इसीलिए वन विभाग ने ये बताया है। किस क्षेत्र के पत्तों से बीड़ी बनाई जाती है? बीड़ी बनाई जाती है तेंदू के पत्ते से। एलडीसी के एग्जाम में भी ये प्रश्न पूछा गया था 2018 में कि किसके पत्ते से बनाई जाती है, तो तेंदू के पत्ते से बनाई जाती है। राजस्थान में भेड़ियों की संख्या में निरंतर कमी के चलते राजस्थान में जो भेड़िए पाए जाते हैं उनकी संख्या में निरंतर कमी आ रही है, मतलब घटती जा रही है। वन विभाग द्वारा राज्य में कहाँ भेड़िया प्रजनन केंद्र खोलने का निर्णय लिया गया है? राजस्थान में वन विभाग द्वारा जो है भेड़िया प्रजनन केंद्र खोलना का निर्णय लिया गया है। ये प्रजनन केंद्र इसलिए खोला जा रहा है ताकि भेड़ियों की संख्या में वृद्धि हो, उनको पर्याप्त पोषण मिले। तो ये खोला जा रहा है नाहरगढ़ में। वर्ष 2016 की गणना के अनुसार संपूर्ण प्रदेश में भेड़ियों की संख्या है 892, ये प्रश्न भी आ सकता है। और जयपुर में 82 थी, 82। वर्तमान में नाहरगढ़ जूल, जूलॉजिकल पार्क में भेड़ियों की संख्या 10 से 12 है। वन विभाग द्वारा वन्य जीव की इस प्रजाति को संकटग्रस्त और दुर्लभ प्राणी माना गया है। इसकी आयु लगभग 12 वर्ष होती है, 12 वर्ष की इनकी आयु होती है। Surveillance and anti poaching system लागू करने वाला पहला देश का पहला राज्य कौन सा है? अब ये सिस्टम का ध्यान रखना है, surveillance and anti poaching system, और इसको लागू किया है राजस्थान ने। यह system Mukundra hills tiger reserve, Ranthambore national park, Sariska tiger reserve, Jawai Bandh व झालाना तेंदुआ संरक्षित क्षेत्र में लगाया जाएगा। इन इन क्षेत्रों में ये लगाया जाएगा। अभी तक यह सिस्टम अमेरिका व साउथ अफ्रीका के जंगलों में ही है। इस सिस्टम में 20 मिनट से में शिकारियों को अपने कब्जे में लिया जाएगा। देश का सर्वश्रेष्ठ लेपर्ड पार्क बनाया जाएगा, ये बनाया जाएगा झालाना जयपुर में। मगरमच्छ की पर-, प्रजनन परियोजना कहाँ क्रियान्वित की जा रही है? मगरमच्छ की जो प्रजनन परियोजना है ये क्रियान्वित की जा रही है बागदड़ा नेचर पार्क उदयपुर में। 13 अक्टूबर 2017 को यहाँ चीतलों को छोड़ा गया है और इसे मृगवन के रूप में भी विकसित किया जा रहा है। देवली रोड पर प्रस्तावित स्मृति वन का एमओयू संपन्न हुआ। एमओयू बोला जाता है दोस्तों समझौते को, और ये संपन्न हुआ था 16 दिसंबर 2017 को। राजस्थान में अब ये आगे लाइव स्टॉक से संबंधित प्रश्न। लाइव स्टॉक मतलब होता है पशुधन। राजस्थान में भारत की कुल पशु संख्या का प्रतिशत पाया जाता है। भारत में जो है कुल पशु संख्या का प्रतिशत जो है यहाँ पर ये ऑप्शन 15%, 25%, 22%, 27% दिया हुआ है, तो ये सारे ही ऑप्शन इसमें गलत हैं। भारत में जो पशुधन का प्रतिशत पाया जाता है वो पाया जाता है 11.27%। 2012 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में देश का कुल पशुधन है 11.27%। राजस्थान में थार पारकर नस्ल की गाय की उत्पत्ति स्थल है। अब एक बात तो ये ध्यान रखनी है, थार पारकर जो नस्ल है वो गाय की नस्ल है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। और इस प्रकार की जो नस्ल पाई जाती है ये पाई जाती है मालानी बाड़मेर में। अब यहाँ पर राजस्थान का मैप दिया हुआ है। राजस्थान के उक्त मानचित्र में पशुओं की प्रसिद्ध नस्लों के क्षेत्रीय वितरण को 1, 2, 3, 4 और 4 से अंकित किया गया है। नीचे दी गई क्रमावली में इनका सही अनुक्रम पहचानिए। अब देखिए यहाँ पर ये मैप दिया हुआ है और इधर दिए हुए हैं अपने को पशुओं के नाम। अब देखिए ये जो क्षेत्र है यहाँ पर जो नस्ल पाई जाती है वो पाई जाती है राठी। इस क्षेत्र में थार पारकर, इसमें कांकरेज और इसमें गिर, इस तरह से ये पाई जाती है पशुओं की नस्लें।
उन्नीसवीं पशु गणना के अनुसार राजस्थान में भेड़ों की संख्या में वर्ष 2007 से 2012 के मध्य कमी हुई है। उन्नीसवीं जनगणना पशु गणना हुई, इसके अनुसार राजस्थान में भेड़ों की संख्या जो 2007 में थी उसमें कितनी कमी आई है 2012 के मध्य, तो इसमें जितनी कमी आई है वो आई है 18.86%। वर्ष 2007 की पशु गणना के अनुसार राजस्थान में पशुओं की संख्या कितनी है? 2007 में जो पशु गणना हुई थी इसके अनुसार राजस्थान में जो पशुओं की संख्या है वो है 566 लाख। 2012 की पशु गणना के अनुसार राजस्थान में कुल पशुधन 577.32 लाख हो गया। पशुपालन विभाग राजस्थान सरकार के नस्ल सुधार कार्यक्रम के अंतर्गत ली गई झकराना, सिरोही एवं मारवाड़ी नस्लें संबंधित है। अब देखिए, पशुपालन विभाग द्वारा राजस्थान सरकार के नस्ल सुधार कार्यक्रम है जिसके अंतर्गत झकराना, सिरोही और मारवाड़ी तीन नस्लें ली गई है। और इस नस्लों में जो ये नस्लें हैं ये नस्लें हैं बकरियों की। ये ध्यान रखिएगा आप, ये किसकी नस्लें हैं, तो ये बकरियों की है। RAS एग्जाम का प्रश्न है 2013 का। सूची फर्स्ट को सेकंड से मिलाना है और नीचे दिए गए कोट के अनुसार उत्तर देना है। राजस्थान के क्षेत्र दी गई है, पशु नस्लें यहाँ पर दी गई है, तो इन्हीं को अपने को मिलाना है। उत्तर पश्चिमी राजस्थान, उत्तर पश्चिमी राजस्थान का जो क्षेत्र है वहां पर जो पशु नस्लें पाई जाती हैं वो पाई जाती हैं वहां पर राठी। इसके बाद है दक्षिणी पश्चिमी राजस्थान में कांकरेज, पश्चिमी राजस्थान में थार पारकर और दक्षिणी पूर्वी मध्यवर्ती राजस्थान में गिर। ये तीनों, ये जो कूट है ये सेकंड ऑप्शन यहाँ पर सही है। पशु एवं उससे संबंधित नस्ल का सही मिलान कीजिए। पशु और उससे संबंधित नस्ल का सही मिलान अगर करते हैं तो जो ऊंट की नस्ल है वो है नाचना और जो भेड़ की नस्ल है वो है मालपुरा। ये इन दोनों की नस्ल है। यहाँ पर जो फोर्थ ऑप्शन है वो इसमें सही है। इसके बाद है राजस्थान में भेड़ ऊन प्रशिक्षण संस्थान कहाँ है? भेड़ ऊन प्रशिक्षण संस्थान है जयपुर में। मुख्यमंत्री पशुधन निःशुल्क दवा योजना कब लागू की गई? पशुओं के लिए निःशुल्क दवाएं उपलब्ध करवाने के लिए योजना शुरू की गई थी मुख्यमंत्री के द्वारा और ये योजना शुरू हुई थी 15 अगस्त 2012 से। राजस्थान का राज्य पशु कौन सा है? राजस्थान का राज्य पशु चिंकारा है। चिंकारा वन्य जीव श्रेणी में राज्य पशु है। अब ऊंट को भी पशुधन श्रेणी में राज्य पशु घोषित किया गया है। अब ये बात ध्यान रखनी है, जो वन्य जीव श्रेणी है उसके अंतर्गत राज्य पशु है चिंकारा, लेकिन जो पशुधन श्रेणी है उसमें राज्य पशु ऊंट को भी घोषित किया गया है, लेकिन चिंकारा सदा से ही है और ये रहेगा और ऊंट भी रहेगा, लेकिन इस श्रेणी में भी ऊंट जो है राज्य पशु है और चिंकारा भी है।
निम्नांकित में से कौन भेड़ की नस्ल है? भैंस की नस्ल है यहाँ पर मगरा। 2012 की जनगणना के अनुसार राज्य का सर्वाधिक गोवंश वाला जिला कौन सा है? तो वो है उदयपुर, जहाँ पर सबसे ज्यादा गोवंश मतलब गाय की नस्लें पाई जाती है। संतरा उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का नागपुर किसे कहा जाता है? संतरा उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का नागपुर कहा जाता है झालावाड़, क्योंकि वहां पर जो है संतरा उत्पादन के लिए आवश्यक भौगोलिक दशाएं, तापमान हुआ, जलवायु हुई, इसके अलावा आर्द्रता हुई, तो सब कुछ पाया जाता है, मृदा पाई जाती है, तो इसलिए वहां पर संतरा का उत्पादन बहुत अधिक होता है राजस्थान में झालावाड़ में, तो इसीलिए उसको राजस्थान का नागपुर कहा जाता है, क्योंकि अपने भारत में नागपुर एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर संतरे की खेती बहुत अच्छी तरह से होती है और उत्पादन भी बहुत अधिक होता है, तो इसीलिए झालावाड़ को राजस्थान का नागपुर कहा जाता है। खेतों में जुताई के बाद भूमि को समतल करने के लिए फेरा जाने वाला मोटा पाट क्या कहलाता है? तो इसे चावर कहा जाता है। बजेड़ा किसे कहते हैं? बजेड़ा जो है एक पान का खेत होता है जिसे बजेड़ा कहते हैं। सेंट्रल एरिड जोन रिसर्च कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों एक बात तो आपको ध्यान रखनी है, CAZRI ये होता है और ये फुल फॉर्म है, इसकी फुल फॉर्म है सेंट्रल एरिड जोन रिसर्च। ये जो है काजरी, इसका कहाँ पर स्थित है, इसकी फुल फॉर्म पूछी गई थी एलडीसी के एग्जाम में, जोधपुर में ये स्थित है, तो आपको ये ध्यान रखना है। हरी बाली रोग किस फसल में होता है? हरी बाली रोग होता है बाजरा में। इसकी जो बालियां होती है बाजरे की वो हरी पड़ जाती है, इसीलिए इस रोग को हरी बाली कहा जाता है। अफीम की खेती निम्न में से किस जिले में नहीं होती है? अफीम की खेती जिस जिले में नहीं होती है वो है उदयपुर, क्योंकि वहां पर उसके लिए आवश्यक भौगोलिक दशाएं नहीं पाई जाती है। बाकी झालावाड़ में होती है, कोटा में भी होती है और चित्तौड़गढ़ में भी होती है। राजस्थान के किस जिले में झूमिंग प्रणाली की वालरा खेती होती है? अब देखिए झूमिंग कृषि शायद आपने पढ़ा हो। झूमिंग कृषि एक ऐसी खेती होती है जिसमें फसलों को का ये किसान परिवार जो रहता है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता है, वहां की भूमि को काटता है, जलाता है, फिर जब तक वो उपजाऊ रहती है वहां पर खेती करता है, फिर जब उसकी उपजाऊ क्षमता खत्म हो जाती है तो उस क्षेत्र से वो निकल जाता है और दूसरी जगह पर खेती करता है। इसी तरह की खेती को अपन झूमिंग कृषि कहते हैं, जिसमें केवल किसान का जो परिवार होता है उसका ही भरण पोषण होता है और ज्यादा उत्पादन नहीं होता है। तो राजस्थान में इसी झूमिंग खेती को वालरा कहते हैं। अब वालरा जो कृषि होती है राजस्थान में, ये डूंगरपुर, उदयपुर और बांसवाड़ा इन तीनों में होती है। ये राजस्थान में दमशक गुलाब की खेती निम्न में से कहाँ होती है? दमशक गुलाब की खेती होती है खमनोर में। निम्न में से कौन सी तिलहन की फसल राजस्थान में खरीफ के मौसम में उत्पादित नहीं की जा सकती है? वो तिलहन है सरसों, जिसकी जिसकी राजस्थान में खरीफ के मौसम में उत्पादित नहीं की जाती है? ये जो है यह है मूंगफली खरीफ में होती है, तिल खरीफ में होती है और सोयाबीन भी खरीफ की फसल है, लेकिन सरसों नहीं है, सरसों रबी की फसल है। ये इसलिए नहीं है क्योंकि सरसों के लिए जो आवश्यक तापमान है वो खरीफ के मौसम में नहीं पाया जाता है। सरसों के लिए जो है उच्च तापमान की आवश्यकता होती है और ये जो है रबी की फसल में की जाती है, रबी की जो टाइम होता है उसमें होती है, क्योंकि इसकी पर्याप्त वृद्धि नहीं हो पाती है खरीफ के मौसम में, इसीलिए रबी के मौसम में उगाई जाती है। इसके बाद है राजस्थान में निम्न में से कौन सी संख्या शीत भंडार गृह और मंडी यार्ड बनाने में संबद्ध है? राजस्थान में वो संख्या जो शीत भंडार गृह और मंडी यार्ड बनाने में संबद्ध है वो है कृषि विपणन बोर्ड। निम्न में से कौन सी राजस्थान में बोई जाने वाली रबी की तिलहन है? राजस्थान में बोई जाने वाली रबी की तिलहन जो है वो है राई। राजस्थान राज्य में कितने प्रतिशत जनसंख्या कृषि एवं संबद्ध गतिविधियों पर निर्भर है? तो ये निर्भर है 62% जनसंख्या। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि की अगर बात करें तो राजस्थान का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड जो है वो है शुष्क पश्चिमी मैदानी खंड। इसके बाद है राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र स्थित है तबीजी अजमेर में ये स्थित है राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र। निम्न में से किस फसल के लिए सर्वाधिक जल की आवश्यकता होती है? अब देखिए यहाँ पर दिया हुआ है गेहूं, ज्वार। गेहूं के लिए जो है 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है गेहूं के लिए, और बाजरा के लिए जो होती है वो होती है 50 से 70 सेंटीमीटर, और चना के लिए भी इतनी ही वर्षा की आवश्यकता होती है। लेकिन जो चावल की खेती होती है उसके लिए 100 से 200 सेंटीमीटर बारिश की आवश्यकता होती है। तो इसके लिए जो है जल की सर्वाधिक आवश्यकता होगी, तो अपना फोर्थ ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। बायोडीजल के लिए किस पौधे की खेती की जाती है? बायोडीजल के लिए जिस पौधे की खेती की जाती है वो है रतनजोत। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है सेवर में। 7 से 9 नवंबर 2017 तक ग्राम गोबल राजस्थान एग्रीटेक मीट का आयोजन राज्य के किस जिले में किया गया? तो इसका जो आयोजन हुआ था ये हुआ था उदयपुर में। राजस्थान को जैतून की चाय बनाने का गौरव प्राप्त हुआ है, यह चाय कहाँ बननी आरंभ हुई? राजस्थान जो है ये जैतून की चाय बनाता है, इसका गौरव राजस्थान को प्राप्त हुआ और ये चाय बननी प्रारंभ हुई थी जयपुर में। जैतून की चाय बनाने के लिए ओलिटिया फूड्स कंपनी ने जयपुर जिले के बस्ती में जैतून की पत्तियों की चाय का संयंत्र स्थापित कर विश्व की पहली जैतून की प्रसंस्कृत चाय का उत्पादन शुरू किया। देश में पहली बार सरसों देश में पहली बार सरसों और तिलहन पर अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार कहाँ आयोजित की गई? तो यह आयोजित की गई थी जयपुर में। सेमिनार जो है तेईस से सत्ताईस फरवरी 2017 तक दुर्गापुरा कृषि अनुसंधान परिषद में सियाम के सभागार में आयोजित की गई थी। देश का पहला जैविक खेती अनुसंधान केंद्र राजस्थान के किस जिले में है? तो ये स्थित है झालावाड़ में। सात फरवरी 2017 को राजस्थान राज्य बीज एवं जैविक उत्पादन प्रमाणीकरण संस्था की ओर से यह घोषणा की गई। जैविक खेती के क्षेत्रफल के लिहाज से राजस्थान देश में तीसरे नंबर पर है, पहले नंबर पर मध्य प्रदेश। तो ध्यान रखिएगा, जैविक खेती के लिहाज से राजस्थान थर्ड स्थान रखता है, पहला एमपी और दूसरा है महाराष्ट्र। राजस्थान में पैंसठ हजार हेक्टेयर जैविक खेती हो रही है, तो ये भी बात ध्यान रखिएगा, राजस्थान में पैंसठ हजार हेक्टेयर जैविक खेती की जा रही है, तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। जैविक खेती अनुसंधान केंद्र राजस्थान में झालावाड़ में स्थित है, ये भी बात आपको ध्यान रखनी है। सात फरवरी 2017 को राज्य बीज एवं जैविक उत्पादन प्रमाणीकरण संस्था की ओर से ये घोषणा की गई है। तो दोस्तों ये जो पीटीईटी और बीएसटीसी से जुड़े ये प्रश्न जो हम आपको करा रहे हैं ये एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इनको जरूर जरूर ध्यान से पढ़िएगा और इनको अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिएगा। और इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much, thanks for watching.